परवत में दो तिन चीजे बहुत important होती हैं बुद्ध के परवत में एक तो सबसे पहले विवार एका देखी जाती हैं बुद्ध के परवत की उंचाही देखी जाती है क्योंकि बुद्ध जो है आपके बौधिक शम्ता को दिखाता है बुद्ध का परवग जितना ज़्यादा उन्नत आप उतने ज़्यादा बैलेंस फॉर्म में रहेंगे लौजिकली और एमोशनली बौट अब आपका दिमाग लौजिकली ज़यदा अच्छा काम करता है ये बताए या आपकी मस्तिष्क रेख़ा मस्तिष्क रेख़ा अगर स्टेट मंगल परवद तक आए तो व्यक्ती होता है अगर इसका जुकाओ बहुत जादा चंद्र पर्वत की और नीचे जाता है तो ऐसा व्यक्ति अपने काम में जादा इमोशन्स जालता है उसको अपने मन मुताबिक काम चाहिए अगर चंद्र पर्वत की और धना लिये हो तो लेकिन बुद्ध का पर्वत अगर अच्छा है तो ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा मैनेजमेंट स्किल वाला होता है उस वो अपने आपको हमेशा रेगुलर डेवलाप करने में ध्यान देता है नई नई चीजे सीखता रहता है अपने आपको हमेशा अपग्रेट रखता है ब्रसपती भी अपग्रेट रखने में हल्प करता है समय के साथ चलो लेकिन बुद मंगल रक्षातमक मंगल क्या देता है लेक्टे की पर्सनलिटी अगर लेकिन ज्यादा इमोशनल होता यह लुग ज्यादा लॉजिक नहीं लगा सर यह identify कैसे करेंगे सर मितलब अगर परवत है तो हाट तरफ से ढलान तो हो गई नहीं हर किसी हाथ में नहीं होता ना मैडम परवत है अगर बुद्ध का परवत उठा हुआ है और मस्तिष करेखा का ढलान चंद्रपरवत की होर हो तो वैक्तिक creativity में ज़ादा अच्छा करता है emotional ज़ादा होता है वो logical brain नहीं लगाता है ठीक है अगर मस्तिष करेखा का जुकाओ चंद्रपरवत की होर आ जाए इधर से ऐसे तो ऐसा वैक्तिक क्रियेटिव होता है इमोशनल होता है उनका लॉजिकल ब्रेन नहीं चलता चीक है लेकिन वही जब रेखा मस्तिश रेखा बिलकुल सीधी हो यानि यहां मंगल परवत से स्ट्रेट जाके बाहर एक्स्टरनल मंगल में ही खतम हो रहा है तो ऐसा व्यक्ति बहुत स्ट्रेट फॉरवड होता है नो इमोशन्स एकदम मूपे पॉइंट पे बात करने वाला व्यक्ति ऐसे व्यक्ति के लिए दो चीज़ बहुत इंपॉर्टन होते हैं एक पैसा दूसरा मौके का मौके में चौ बिजनस करते हैं जो ट्रेंड में है उसमें वो बहती गंगा में पैसा कमा लेते हैं और अक्सर बिजनस बदलते हुए भी दिखेंगे और इनके पास एक चीज़ बहुत अच्छी रहती है कि ये ना बिजनस को बिजनस की तरह डील करते हैं जैसे कैसे मैं बताता हूँ अगर सपोज मुझे बिजनस चलाने के लिए एक सिस्टम चाहिए तो वो सिस्टम खरीदेगा उसको काम पर लगाएगा उससे बिजनस आ गया उसको फेक देगा बोला इसका काम खतम लेकिन जो इमोशनल इंसान होगा ना उस सिस्टम को और अच्छे से रखेगा नॉर्मली सब को अपना घर में अच्छे से साफ सफाई करके रखते हैं भाई मेरा सिस्टम अच्छा होना चाहिए काम होता है इसमें और कुछ खराब हो जाए ना तो जल्दी से उसको रिपेर लोग जिनका जिनकी मस्तिशे का धलान जादा चंद्रमा परवत की हो जाए और बुद्ध का परवत भी उठा हुआ रहे तो ऐसे लोग किसी भी घर की अपने चीजों से अटैश्मेंट बना लेते हैं इमोशनल अटैश्मेंट ठीक है